हाई दोस्तों हमारे यूटूब चैनल SRS Mobile में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज आपको हम बताने वाले हैं कि फोटो पासपोर्ट साइज फोटो कैसे बनते हैं आए दोस्तों तो अपना केंप्पूटर मेंने अंकर रखा है अब फोटो शाप को ओपन करते हैं अब एक फोटो कोई भी स्लेक्ट करते हैं जो कि डबल क्लिक करने से हो जाएगा यह रा फोटो मेरा फोटो उपन हो चुका है अब उसके बाद इस फोटो को सीधा करना है इमेज में जाकर के रोटेट पे 90 डिग्री पे करना है इसको यह हो गया खुल गया अब इस फोटो को थोटा कर लें ताके स्लेक्ट करने में आसानी हो अब इस टूल से आपको स्लेक्ट करना है टूल का नाम है करप्ट टूल और उसके बाद स्लेक्ट करें अपने फोटो को यह बहुत बड़ा हो गया थोड़ा और छोड़ा कर लें कंदे से कंदे मिलाया जा ताकि आसानी से बन सके अब इसके बाद इंटर कर दें अब इसके बाद इमेज पर क्रिक करें इमेज साइज इसका बनाए इसके बाद फिर फोल्डर लें कि अपने पासप्पॉट साइज को जो मैंने ने बनाएक कर रख़ा था असपर कंट्रोल प्लस अल्ट कैना एक स प्रेकर बादा पके यहाँ पहलें कर लेक्झाए है किंट्रोल देहर है और उसके बाद फोटो को जहां पर ज़रूर्व थे आपको वहां पे सेट कर लें अब उसके बाद इसमें फ्रेम लगाना जरूरी होता है जो कि आपको इजिट में जाएं इजिट में जाने के बाद इस टॉक में जाने के बाद आपको यह खुल जाएगा कुछ इस तरह होगा उसके बाद चार फिक्सल या तीन फिक्सल दो फिक्सल जो भी लगाना चाहें ज फिर Ctrl प्लस Alt दबाना है एक साथ और फोटो को निकाल अट करके साइड में फिर रख देना है फिर इसी तर करना है इसी तर करके और अपना पूरा पेज को भर दें इसके बाद से फिर अब इसको प्रिंट करें अब इस तर चाहें तो पूरा पेज भर सकते हैं नहीं तो 6 पेज निकालना है तो 6 पेज रखें इसके बाद फिर फाइल में जाएं उसका प्रिंट आप्शन पर प्रिंट करें उसके बाद प्रोशेट पर करें प्रोशेट होने क के बाद इसकी क्वालिटी को तेज़ करता हूं जो के सिकेंड है एप्शन मैटल उसके बाद सिकेंड वाला है हाई क्वालिटी का हाई करते हैं और इसके बाद प्रिंट करेंगे यह प्रिंट कर देगा तो दोस्तों हमारा चैनल आपको कैसा लगा आपको मेरा चैनल पसंद आ अब इल आइकन देवाना ना भूले